नमस्कार दोस्तों भक्तिनगरी यूट्यूब चैनल में आपका हर्दिक स्वागत है आज के वीडियो में हम बात करेंगे सपने में अपने प्रेमी या प्रेमिका को देखने का क्या मतलब होता है ऐसे सपने हमें आने वाले समय के लिए क्या संकित देता है या सपना हमारे लिए सुब होता है या असुब होता है ये सारी जानकारी आपको इस वीडियो में मिल जाएंगी तो दोस्तों सपने में अगर कोई व्यक्ति अपने प्रेमी या प्रेमिका को देखता है या प्रेमी से ब्रेक अप होते हुए देखता है या सपने में प्रेमी या प्रेमी का से जगड़ा होते देखता है या फिर सपने में अपने प्रेमी से मिलन देखता है तो या सपना हमारे लिए सुब भी होता है और कुछ सपने असुब भी होते है आएए भले जान लेते हैं सुब कौन कौन से सपने होते है स्वपन सास्त्र के अनुसार सपने में प्रेमी या प्रेमी का को देखना बेहद ही सुब और अच्छा सपना माना जाता है या सपना संकेत देता है कि जल्द ही प्रेमी या प्रेमी का का मिलन होगा और दोनों के जीवन में हमेशा प्यार बना रहेगा एवं आपकी लाइफ अच्छी और खुशाल रहेगी अगर आप किसी से प्रेम करते हैं तो आपका अपने प्रेमी के साथ रिस्ता मजबूत होगा और अगर आप सपने में अपने प्रेमी या प्रेमी का से जगड़ा करते हुए देखते हैं तो यह सपना भी सुब होता है इस सपने के अनुसार आपका आपके प्रेमी के साथ रिस्ता और भी जादा अच्छा होगा अगर आप लोगों के बीच कोई भी गलत फैमी है तो वह दूर होगा अगर आपका जगड़ा चल रहा है तो वह भी सुलज जाएगा आप दोनों का विश्वास एक दूसरे पर बढ़ेगा इतना ही नहीं आप दोनों के संबंधों में भी मधुर्ता आएगी और एक दूसरे का हर परिस्थिती में आप साथ देंगे और अगर आप सपने में अपने प्रेमी या प्रेमी का से मिलन देखते हैं तो यह सपना आपको संकेत देता है कि आपको समलकर रहने की आवस्चता है हो सकता है कि आने वाले समय में आपका प्रेमी आपको धोखा दे, वो आपका इस्तमाल कर आप से दूरियां बना ले, इसलिए ऐसा सपना देखने पर आप सतरक रहें और अपने इच्छाओं पर नियंतरन रखना आपके लिए अच्छा रहेगा वही अगर आप सपने में अपने प्रेमी या प्रेमी का से जगड़ा होती ही देखते हैं तो घबड़ाय नहीं या सपना अच्छा होता है इसका मतलब है कि परिस्थिती चाहे जैसी भी आजाए आप दोनों उन परिस्थितियों का मिलकर सामना करेंगे और एक दूसरे का साथ कभी नहीं छोड़ेंगे आपका आपके प्रेमी के साथ रिस्ता और भी जादा मजबूत होगा तो दोस्तों आज की वीडियो में इतना है हमारी वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें सब्सक्राइब करके बेल आइकन को क्लिक कर लें और कुछ पूछना हो तो कमेंट कर थैंक यू